Raipur collector doctor Sarveshwar Bhure और एसएसपी प्रशांत अग्रवाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चुनाव के बारे में डिटेल बताया। कलेक्टर ने कहा कि जिले में अट्ठारह लाख उनासी हजार सात सौ बासठ मतदाता हैं। पिछली बार से जिले में दो लाख साठ हजार वोटर बढ़ गए हैं। अस्सी साल से अधिक उम्र के बुजुर्ग और चालीस प्रतिशत से अधिक दिव्यांगों को घर से मतदान की सुविधा इस बार दी जाएगी। नामांकन प्रक्रिया पूरी होने के बाद ऐसे लोग या उनके परिजनों को बीएलओ या पार्षद से संपर्क कर फॉर्म भरकर सहमति देनी होगी। मतदान वाले दिन मोबाइल पोलिंग टीम वीडियोग्राफर के साथ उनके घर जाएगी। गोपनीय रूप से पोस्टल मतपत्र से उनका मतदान करवाएगी। पूरी व्यवस्था प्रशासन की तरफ से निःशुल्क रहेगी। कलेक्टर ने कहा, जिले में एक हजार आठ सौ उनहत्तर मतदान केंद्र हैं, जिनमें छह संवेदनशील हैं। नौ सौ चौंतीस मतदान केंद्रों में वेबकास्ट माध्यम से मॉनिटरिंग होगी। बहत्तर संगवारी मतदान केंद्र बनेंगे, जहां महिला चुनाव कर्मी ही होंगी। सात मतदान केंद्रों का संचालन युवा करेंगे। सात मतदान केंद्र दिव्यांगजन संचालित करेंगे। एक सौ चालीस लोगों की एक टीम राजनीतिक दलों के खर्च का आकलन करेगी।
सात विधानसभा हमारे जिले में पूर्ण रूप से है और बलौदाबाजार विधानसभा के 110 मतदान केंद्र हमारे जिले में हैं। हमारे पास अठारह लाख उनासी सेवेंटी नाइन थाउजेंड मतदाता है। जितने मतदान केंद्र होंगे उसके उससे 50 प्रतिशत मतदान केंद्र सीसीटीवी सर्वेलेंस में होंगे। इस बार संगवारी मतदान केंद्र, जो मतदान केंद्र जिसमें पूर्ण रूप से महिला मतदान दल होंगे, महिला पुलिस होंगी, ऐसे बहत्तर मतदान केंद्र होंगे।